भारत के इतिहास में आज इस समय राज्यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पास हो गया है। लोकसभा में पहले ही ये पास हो चुका है, राज्यसभा में भी ये बिल पास हो गया है। 108 मत इसके पक्ष में पड़े हैं और 13 मत विपक्ष में। मोटरयान संशोधन विधेयक राज्यसभा से पास हो गया है। विधेयक में सड़क हादसे रोकने के लिए कड़े प्रावधान किए गए हैं। इन प्रावधानों में जो नियम बदले जाएँगे, ट्रैफिक नियमों को जो सख्त किया गया है, जुर्माने जो बढ़ाए गए हैं, दस गुना ज्यादा कटेगा चालान और बच्चे की गलती पे माता-पिता को होगी जेल। सरकार के संशोधन के साथ पास हुआ है बिल। विधेयक के पक्ष में 108 वोट पड़े हैं और विधेयक के विरोध में 13 वोट पड़े हैं। मोटरयान संशोधन विधेयक राज्यसभा से पास हो चुका है, लोकसभा से ये पहले ही पास हो गया है। उन्नीस सौ अट्ठासी के मोटर व्हीकल एक्ट को बदलकर अब ये नया संशोधित मोटर व्हीकल एक्ट आएगा। इसमें संशोधन जिस संख्या में किए गए हैं उससे ये कहा जाता है कि ये एक तरह से भारत में एक नया मोटर व्हीकल एक्ट के रूप में सामने आएगा। और इस बिल में जो प्रावधान किए गए हैं उनका मुख्य केंद्र रहा है जो लगातार सड़क पर हो रही दुर्घटनाएँ और उन दुर्घटनाएँ में जिस संख्या में, जिस आंकड़े में मौत हो रही है उस पर काबू पाने के लिए इसमें तब्दीलियाँ की गई हैं। साथ ही साथ पारदर्शिता लाने के लिए और भ्रष्टाचार पर नकेल कसने के लिए भी इस बिल में कई ऐसे कड़े प्रावधान किए गए हैं। शराब पीकर गाड़ी चलाने पर जहाँ पहले 2000 का जुर्माना हुआ करता था, अब इसमें इस नए बिल में 10,000 का जुर्माना हुआ करेगा। बिना हेलमेट गाड़ी चलाने पे जहाँ आप अभी आप सिर्फ 100 रुपए देकर इस जुर्म से फारिग हो जाते थे, अब आपको इसके लिए 1000 रुपए देना पड़ेगा। यानी कि सड़क पे चलते हुए अब आपको ध्यान रखना होगा कि आपके पास हेलमेट हो। बिना लाइसेंस ड्राइविंग अभी 500 रुपए का जुर्माना हुआ करता था, अब बिल पास हो गया है। अब इसके बाद से जैसे ही ये राष्ट्रपति के पास से आके कानून का रूप ले लेगा पूरे तरीके से, तो 5000 का जुर्माना लगेगा इस पर। यही नहीं, नाबालिग अगर गाड़ी चलाता हुआ पाया गया और उससे कोई दुर्घटना होती है तो उसका खामियाजा उसके माता-पिता को भुगतना होगा। न सिर्फ जुर्माना होगा बल्कि 3 साल की सजा भी इसमें मुहैया कराई गई है। तो एक ऐतिहासिक बिल है भारत के लिए। कहा यह जा रहा है कि इस तरह के बिल को भारत में 25 साल पहले ही आ जाना चाहिए था।
Noes one three.
आज भी हमने देखा कि जिस तरह से राज्यसभा में जब इस bill को लेकर
The motion is adopted and the bill as and the bill as amended is passed.
इस बिल को लेकर चर्चा हो रही थी,
Message from Lok Sabha.
तो आज मोटर व्हीकल एक्ट Rajya Sabha से भी पास हो गया है, जहां एक तरफ कई कड़े प्रावधान किए गए हैं, जुर्माना बढ़ाया गया है, वहीं हिट एंड रन मामले में अब ज्यादा मुआवजा भी मिलेगा। तो कई ऐसे प्रावधान किए गए हैं जो आने वाले समय में सड़क नियमों के पालन पर जोर देगा, साथ ही साथ जो सड़क दुर्घटनाएं हो रही हैं और उनमें जो हादसे हो रहे हैं, जो मौत हो रही है, उस पर भी काबू पाया जा सकेगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। तीन तलाक विरोधी विधेयक के संसद से पास होने के बाद से ही मुस्लिम महिलाओं में।